नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक सिंह आपका हमारी YouTube channel the wind पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा जारी नया गाइडलाइन के बारे में बताऊंगा और साथ ही cable television network regulation act 1995 के बारे में विस्तृत जानकारी दूंगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। दोस्तों, आपको पता होगा कि हाल ही में घटित कुछ घटनाओं में कुछ चैनल्स बढ़ चढ़कर अप्रमाणिक, भ्रामक, सनसनीखेज और सामाजिक रूप से अस्वीकार भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि देश में अशांति और सामाजिक असुरक्षा फैला सकता है। खबर यह है कि केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय ने निजी टीवी समाचार चैनलों के झूठे दावे और निंदनीय सुर्खियों के इस्तेमाल से बचने की सलाह दी है। दोस्तों, advisory में यूक्रेन रूसी संघर्ष और विशेष रूप से उत्तर पश्चिम दिल्ली की घटनाओं का हवाला दिया गया है, जहां टीवी समाचार सामग्री और बहस कार्यक्रम में सन्निहितता का उल्लंघन पाया गया है। जबकि यूक्रेन रूस संघर्ष पर रिपोर्टिंग के मामले में मंत्रालय ने पाया है कि चैनल निंदनीय सुर्खियां बना रहे हैं और पत्रकारों ने निराधार और मनगढ़ंत दावे किए हैं और दर्शकों को उकसाने के लिए अतिशयोक्ति का इस्तेमाल किया गया है। दिल्ली हिंसा के मामले में कुछ चैनलों ने भड़काऊ सुर्खियों और हिंसा के वीडियो वाले समाचार प्रसारित किए हैं, जो समुदायों के बीच सांप्रदायिक घृणा को भड़का सकते हैं तथा शांति एवं कानून व्यवस्था को बाधित कर सकते हैं। बता दें कि यह advisory the cable television networks regulation act 1995 के तहत जारी किया गया है। दोस्तों, केबल टेलीविज़न नेटवर्क CTN अधिनियम के तहत कोई भी मीडिया प्रावधानों और कार्यक्रम कोड का उल्लंघन करता है तो कानून में दो साल तक की कैद या पहले अपराध के लिए एक हज़ार रुपये तक जुर्माना या फिर दोनों और पाँच साल तक की कैद और पाँच हज़ार तक के जुर्माने का प्रावधान है। इस कोड में केबल टीवी चैनलों के लिए डोंट्स यानी कि क्या न करें की एक विस्तृत सूची है, जिसमें स्पष्ट रूप से कहा गया है कि केबल टीवी चैनलों को ऐसा कुछ भी जो अश्लील, मानहानिकारक, असत्य हो और अप्रत्यक्ष और आधा सत्य खबरों को प्रसारित करने से बचना चाहिए। दोस्तों, ऐसा सुनने में लगता है कि यह नियम केबल टीवी चैनल्स के लिए कामगार नियम है, लेकिन ऐसा नहीं है।
इस नियम में बहुत कमियां भी हैं, जैसे केबल टीवी नेटवर्क अधिनियम 1995 की धारा 20 में कहा गया है कि सरकार किसी भी कार्यक्रम के प्रसारण या फिर पुनः प्रसारण को विनियमित या प्रतिबंधित कर सकती है, जो उसे लगता है कि कार्यक्रम में और विज्ञापन कोड के अनुरूप नहीं है। हालांकि टीवी के लिए सामग्री को पूर्ण प्रमाणित करने के कोई निकाय नहीं है। कोई कोड उल्लंघन की विशिष्ट शिकायतों की जांच एक अंतर मंत्रालय समिति आईएमसी करती है। तो दोस्तों, आप इस कानून के बारे में क्या सोचते हैं कमेंट कर ज़रूर बताएं। और यदि यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को हमारे सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।